तो गाइस ये रोता हुआ चेहरा प्याज काटने के बाद का ऐसा मत सोचना कि ये रो रही है।
गौर से देखो इस लड़की को, <laughs> जहाँ जहाँ पानी दिख।
Hello guys, welcome back to our new vlog. कैसे हैं आप सभी? Hope well good and staying safe home. तो गाइस अभी शाम के 6 बज रहे हैं और मैं vlog लेके आ गई हूँ। तो मैं अभी vlog स्टार्ट कर रही हूँ और आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आम की खटाई। आपने मेरे लीची वाले vlog में देखा होगा कि मुझे आम मिले थे 2-3 पड़े हुए, तो मैं उनको लेके आ गई हूँ और 1-2 मैंने कहीं और से जो जुगाड़ लगा के लिए हैं। और आज हम बनाने वाले हैं इस सीज़न की पहली आम की खटाई, जिसमें हम ढेर सारा प्याज डालेंगे और आम डालेंगे। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ शेयर भी कर देती हूँ। आपको पता है कि घर का माहौल थोड़ा सा ऐसे डाउन चल रहा है, थोड़े से मम्मी पापा का मूड भी अभी इतना नहीं है, एक्टिव नहीं है वो, तो मैं ज़्यादा कुछ शूट भी नहीं कर पाती हूँ, फैमिली को दिखा भी नहीं पा रही हूँ। बट मुझे ब्लॉग भी करना है और आप लोगों के साथ शेयर भी करना है, क्योंकि मैं रोक नहीं सकती हूँ अब, क्योंकि मुझे कंटिन्यू करना ही पड़ेगा। सो चलो मैंने सोचा आप लोगों के साथ यही सारी चीज़ें शेयर कर देती हूँ। धीरे धीरे जो गाड़ी ट्रैक पे आ जाएगी, सब नॉर्मल हो जाएगा धीरे धीरे। Then जो हम बहुत अच्छा फ़न करेंगे, बहुत अच्छे ब्लॉग कंटिन्यू करेंगे। तो आप समझ सकते हो और कोऑपरेट कर सकते हो थोड़ा सा। तो गाइज़ आप भी मेरे दादू को क्या मिस कर रहे हो, क्योंकि मेरे हर एक ब्लॉग में छोटा सा शोर तो मेरे दादू का होता ही होता था। तो क्या कर सकते हैं, मैं तो बहुत मिस करती हूँ। चलो मैं अभी जो है दादू के कुछ डॉक्यूमेंट्स निकालने हैं जो हमें सबमिट करवाने हैं, उनको निकालने के लिए हम अभी ट्रंक ओपन करेंगे। तो मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें आप ये पीछे बेड देख रहे हो, यही जगह थी जहाँ पे मेरे दादू सोते थे और इन्हीं का रूम था।
दिखाऊंगी दादू जी की आपको अपनी।
और वो सामने आप देख सकते हो वो मेरे दादू जी का टीवी है, उसी में वो टीवी देखते थे, सामने अपना फ़ोन चार्जिंग पे लगाना। तो जब मैं यहाँ बैठती हूँ तो मुझे तो ऐसा मतलब मुझे ट्रस्ट ही नहीं होता है कि मेरे दादू हमें छोड़ के जा चुके हैं। मतलब उनका प्यार, उनकी बॉन्डिंग मतलब नेक्स्ट लेवल थी, बहुत मतलब मुझे वो मम्मी पापा से ज़्यादा प्यार करते थे। उन्होंने आज तक कभी भी लाइफ में मेरा नाम नहीं लिया था, मुझे मुन्नी करके बोलते थे वो। तो मैं बहुत प्राउड करती हूँ कि मेरे दादू इतने ब्रेव थे, इतने मतलब ऑनेस्ट थे वो बहुत मतलब लविंग पर्सन थे, बहुत मतलब सॉफ्ट हार्टेड पर्सन थे। वो बहुत प्यार करते थे अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को। मतलब चलो गाइस मैं भी आपको दिखाती हूँ।
तो ये रहा हमारा दादू का 15 साल पुराना फ़ोन, जो कि 3 साल पहले ख़राब हो चुका था और दादू ने न्यू फ़ोन ले लिया था, तो इसको संभाल के रखा था। और यहाँ पे दादू जी के सारे डॉक्यूमेंट हैं, उनकी टीप है और देख सकते हो अपने बेटों की शादियों से लेकर डेली डायरी नोट करने से लेकर अपनी ज़मीन के कागजात, सब कुछ A to Z चीज़ें दादू जी ने संभाल के रखी थी। यार देख सकते हो आपकी बूढ़े थे फिर भी देख सकते हो मेरे भाई का रिजल्ट 2015 में आया था और इन्होंने लिखा हुआ पूरे मार्क्स लिखे हैं और गुड लिखा है।
आपने देखा मेरे दादू को फ़ोन, डायरी, उन्होंने अभी मतलब वो कंटिन्यू डायरी नोट करते थे कहाँ कोई जा रहा है। और देख सकते हो आपके 2015 में मेरे भाई का रिज़ल्ट आया था, तो वो भी उन्होंने नोट किया था। तो दादू मेरे काफ़ी एक्टिव थे और काफ़ी नॉलेज था उनको, और काफ़ी वो ऐसे नहीं थे कि वो मतलब आर्मी रिटायर्ड पर्सन थे, वो फॉरेस्ट गार्ड से रिटायर्ड थे, तो काफ़ी वो मतलब एजुकेटेड भी थे एंड काफ़ी नॉलेज भी था उनको। तो यही थी मेरे दादू की यादें। और मैं ज़्यादा बात नहीं कर पाती अपने दादू के बारे में, चलो गाइज़ अभी आपको ना बाहर का दिखाती हूँ कि आजकल लोग खेतों में कैसे गुड़ाई कर रहे हैं। मक्की बीजी हुई है तो उसको बारिश होने के बाद जो मक्की निकली हुई है तो नदाई कर रहे हैं, गुड़ाई कर रहे हैं, नदाई कर रहे हैं। तो चलो मैं आपको थोड़ा सा वो दिखाती हूँ और आपको मैं सनसेट दिखाती हूँ। उसके बाद हम अपनी recipe शेयर करेंगे आप लोगों के साथ कच्चे आम की खटाई की।
तो यहाँ पे इवनिंग के 6 बज रहे हैं, I think 6:30 हो रहे हैं और धूप देख सकते हो आप, कैसा लग रहा है कि दोपहर के 2 बज रहे हों और लोग खेतों में गुड़ाई कर रहे हैं। कितना डिफ़िकल्ट होता है किसानों के लिए। और यहाँ पे हम लोग जो वो नंदाई करते हैं, जिसको पहाड़ी में नंदाई भी कहते हैं और गुड़ाई भी कहते हैं। और सभी लोग अपने खेतों में लगे हुए हैं। आप देख सकते हो सनसेट से आप आइडिया लगा सकते हो कि 7 बजने वाले हैं, 7:30 होने वाले हैं और अभी तक लोग खेतों में काम कर रहे हैं क्योंकि ठंडा ठंडा मौसम इस टाइम होता है और आसमान बिल्कुल साफ़ है।
अभी जस्ट एक मिनट पहले मेरी बहन का फ़ोन आ गया कि चलो पानी लेके आते हैं, और काफ़ी दूर से पानी लेके आना पड़ता है और मेरा बिल्कुल मन नहीं हो रहा है पानी लेके, मतलब पानी लेने के लिए जाने के लिए। बट अभी सोचती हूँ कि मैं क्या करती हूँ, आम की खटाई बनाऊँ या पानी लेके आऊँ।
तो जैसे मैंने आपको बताया कि पानी लेने के लिए मम्मी ने हमें भेज दिया है एंड हम यहाँ से पानी लेके आएंगे।
गौर से देखो इस लड़की को,
यहाँ पे बोर का ठंडा पानी होता है बिल्कुल।
जहाँ जहाँ पानी दिखता है वहाँ वहाँ प्रिया का दिल पिघल जाता है।
जो ज़मीन से पानी आता है ना, डायरेक्ट किसी से चीज़ में टच नहीं होता, वो बिल्कुल साफ़ होता है और बिल्कुल ठंडा होता है।
तो गाइस जब मैं पानी लेने के लिए गई थी तब इतना दिन था, और देख सकते हो अब अभी अंधेरा हो चुका है। रुको आपको बैक कैमरा के साथ दिखाती हूँ।
तो यहाँ रास्ते में प्रिया का घर है, ये कर रही है संध्या आरती और मैं इसकी वीडियो बना रही थी। और देख सकते हो आप सामने मक्की कितनी बड़ी बड़ी हो गई है। सबसे पहले यहाँ पे भुट्टे लगेंगे और मैं खाऊंगा धनिया जो बिल्कुल जा चुका था और भुट्टे बिल्कुल आ चुके थे, तो ये बहुत अच्छे थे। और इसका फ्रेंड है ये डॉगी, देख सकते हो आप, अपने फ्रेंड के साथ ही रहती है ये। और <laughs>
तो गाइस ये रोता हुआ चेहरा प्याज काटने के बाद का ऐसा मत सोचना कि ये रो रही है। दिखा अपनी आंखें, दिखा पास से, पास आके दिखा, बिल्कुल पास आ। तो गाइस ये रहे कच्चे आम जिसको मैंने थोड़ा सा खा लिया, आप देख सकते हो ये किसी पंछी ने नहीं है, मैंने खाया हुआ है, अंशु ने खाया हुआ है ये। तो इनकी बनाएंगे हम खटाई, इनमें ढेर सारा प्याज डालेंगे, तो इनकी बनाएंगे हम आज कच्चे आम की खटाई।
तो आम की धुलाई के बाद आम की कटाई भी हो चुकी थी। यहाँ पे हमने ग्रीन चिल्ली, कुछ लहसुन की कलियाँ, लाल मिर्च और यहाँ पे हमने ले ली थी मेथी और यहाँ पे हमने दालचीनी का पाउडर और साइड में ये थी काली मिर्च। और यहाँ पे हमने अब धनिया के लेने थे कुछ बीज एंड नमक, देगी मिर्च, जीरा पाउडर एंड जीरा साबुत। तो उसके बाद हमने ढेर सारा प्याज ले लेना है। अब इसको टर्न आती है चॉप चॉप करके इसलिए डालते हैं तो अच्छा फ्लेवर आता है। जो चिल्ली और गार्लिक का और मतलब लहसुन का जो फ्लेवर होता है ना, वो चॉप करने के बाद काफ़ी अच्छा आ जाता है। यहाँ पे मैंने गैस में तेल डाल दिया था और मेरी बहन यहाँ पे लग पड़ी थी इसको चॉप करने के लिए। और आप इस सच में आप ट्राई करना, चॉप किए हुए मसालों का जो फ्लेवर है ना वो काफ़ी जो है वो इन्हांस होता है आपकी किसी भी डिश में। तो यहाँ पे हमने जो वो धनिया एंड जीरा डाल दिया था तड़के में। उसके बाद जो चॉप किया हुआ मसाला है वो डाल देंगे हम और इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून देंगे। फिर तवे पे हमने क्या करना है, मेथी और लाल मिर्च को बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लेना है। उसके बाद हम उसको तड़के में डाल देंगे। इसको हमने मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे जो है वो बिल्कुल ऐसे कर लेना है। उसके बाद देख सकते हो आप इसमें मसाले में डाल देंगे हम, इसको बिल्कुल भून के डालना है। तो यहाँ पर अब हमने जो नमक डाल दिया था, हल्दी डाल रही थी मैं यहाँ पे। आपने अपने अकॉर्डिंग अपनी जितना भी मटेरियल है उसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ पे मसाले डालने। मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल दी थी एंड थोड़ी सी हमने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी थी ताकि इसका कलर काफ़ी सुंदर आए। तो नमक यहाँ पे कम पड़ रहा था तो मैंने थोड़ा सा नमक और हल्दी और ऐड कर दिए थे। अब इसको हम अच्छे से चलाएंगे और बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक मसाले को बिल्कुल भुनेंगे अच्छे से। और आप गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखिए ताकि जो फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे हमने जो प्याज जो और आम के जो हमने काट के बनाए थे पीसेस वो डाल दिए हैं और बिल्कुल अच्छे से हमने इनको मिला देना है। और खटाई में आपने तब तक ढक्कन नहीं देना है जब तक जो बिल्कुल जो वो सॉफ्ट नहीं हो जाती है। तो यहाँ पे जो ये दालचीनी का और काली मिर्च का पाउडर था ये भी हम ऊपर से डाल देंगे और इसका फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आता है। तो अभी हम इसको थोड़ी मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और लास्ट में हम यहाँ पे ऐड कर देंगे चीनी।
तो गाइस शक्कर डालने के बाद और अच्छे से पकाने के बाद देख सकते हो आप कलर कितना प्रिटी आ रहा है। सो गाइस ये थी मेरी कच्चे aamkirecipe, जो आपको इसको हम खटाई कहते हैं Himachal में, पहाड़ी भाषा में खटाई बोलते हैं इसको। तो आप लोग भी ट्राई करना और बहुत ही यम बनी थी। जो इसका दालचीनी का पाउडर का जो फ्लेवर आ रहा था वो काफ़ी अच्छा लग रहा था और जो भुनी हुई मेथी डाली थी उसका भी। तो आप प्लीज़ इस स्टाइल में करना ट्राई, इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना ताकि इसको हम 2-3 दिन 1 वीक के लिए स्टोर करके रखें। अगर हम इसमें पानी ऐड कर देते हैं तो ये 2-3 दिन के बाद बिल्कुल ख़राब हो जाती है। तो पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना और मीडियम फ्लेम पे पकाना है इसको। और आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें लास्ट में जब ये 90% पक जाएगी उसके बाद आपने इसमें शुगर या आप जो वो शक्कर वगैरह कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैंने जो इसमें शक्कर ऐड की थी तभी इसका कलर ये इतना सुंदर आया था। तो गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। मिलती हूँ आपसे न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए।